पहले देखो पहले से को किसान यूटूब चैनल के एक और नए वीडियो में दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पियाइम किसान सम्मान निधियोजना को लेके जिन भी किसान भायों के बैंक अकाउंट में पियाइम किसान सम्मान निधियोजना का पैंसा नहीं पहुच पा रहा है तो दोस्तो आप किस प्रकार से इस नंबर पे कोल करके आप अपने पैंसे जल्द से जल्द मंगवा सकते हैं सभी किसानों को जल से जल दिये काम करना होगा जिनकी अकाउंट में अभी तक PM किसान सम्मान निद्योजना की पांचो किस्ते नहीं पहुच पाई है दोस्तों पूरे संपूर भारत में लोकडाउन लगा हुआ है लोकडाउन अब 17 मई तक बढ़ा दिया गया है तो इसी बीच जो है आप किस प्रकार से घर बैठे ये काम करके PM किसान सम्मान निद्योजना की पांचो किस्तों का पैसा आप मंगवा सकते हैं तो दोस्तों वीडियो सुरू करें उससे पहले आप सभी से छोड़ा साग रहे है अगर आपने अभी तक हमारे यूरूप चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है और आप एक किसान की कैटिगरी में आते हैं इसी प्रकार से PM किसान सम्मान निद्योजना की पलपल की अपडेट पाने के लिए इस वीडियो के नीचे रेड सब्सकाइब के वड़न को दबा के चैनल को सब्सकाइब करें इतना नहीं आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए पास में बैल या घंटे के निस्तान को दबा के और लोटिफिकेशन को अन करें ताकि आने वाली आगे की वीडियो की अपडेट आप सबसे पहले प्राप कर पाएं और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक से ज़्यादा से ज़्यादा करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं PM किसान सम्मान योजना को लेके बड़ी अपडेट आ रही है अगर आप किसान है और नहीं आ रहे हैं आपके खाते में पैसे तो इस नंबर पर फोन करके या कोल करके आप अपने पैसे मंगवा सकते हैं दोस्तों देश के प्रधानमाती नरेंदर मोजी ने देश के किसानों को लाब पहुंचाने के लिए पिछले साल यारी 2019 में PM किसान सम्मान निर्योजना की शुरुआत की थी जिसका टारगेट यही रखा गया था किस बेश में खेती करने वाले सबी किसानों को खेती से जुड़ी समश्याओं को सामना नहीं करना पड़े इसके लिए कुछ पैसे उनके पास पहुंच सके तो इसको मध नजर रखते हुए किसानों के बैंक अकाउंट में हर साल 6-6,000 रुपए 2-2,000 रुपए की तीन किस्तों के मादम से मोधी सरकार किसानों के बैंक अकाउंट में डिजिटल ट्रांसपर के मादम से भेशती है दोस्तों आपको बता दे इसके लिए सरकार ने टोल फ्री नंबर भी जारी किया है अगर आपको पैसा नहीं मिला है तो आप किस प्रकार से इस टोल फ्री नंबर के उपर आप कोल करके जानकारी प्राप्त कर सकते है ये 6,000 रुपए जो है हर 4 मेने के अंतराल में डिरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर के मादम से मोधी सरकार सभी किसानों के बैंक अकाउंट में बेशती है दोस्तों PM हेल्प डेक्स का किया गया है गठन देश में ऐसे बहुत सारी किसान है जो इस योजना का लाब उठाना चाते हैं मगर किसी कारण वस रजिस्टेशन कराने के बावजिद भी नुके खाते में पैसा नहीं पहुँच पाता है ऐसे लोगों की मदद के लिए सरकार ने यह हैं हेल्प नाई नमबर जारी किया है इसके जर्य आप अपनी दिक्कतों से सरकार को रूबरू करा सकते हैं सरकार ने इसके लिए अलग से PM किसान हेल्प डेक्स के नाम से पोर्टल बनाय हुआ है उसी के अंदर कर आप अपनी इमेल आईडी PM किसान spaceict at gov.in पर आप अपनी संपर्क कर सकते हैं जो भी आप प्रोब्लम हा रही है आपके सामने वो आप सेयर कर सकते हैं इसके अलावा सरकार ने कुछ phone नमबर भी जारी किया है इसके जरेवी आप सरकार से मदब ले सकते हैं दोस्तों ये help line, text, email id और ये toll free number आपको वीडियो के नीचे description में मैंने plug करा दिया है वहाँ से देखके भी आप call करके अपनी PM किसान संबान रियोधना की जानकारी ले सकते हैं help line नमबर आप देख सकते हैं 155261 दूसरा help line नमबर है 01206025109 इसके अलावा toll free नमबर है 1100115526 दोस्तों ये तीनों ही नमबर आप देख सकते हैं पहला नमबर आप देख सकते 155211 दूसरा नमबर HDD नमबर 0120 6825109 और तीसरा mobile नमबर 18111526 इन नमबरों पे आप toll करके जानकरी ले सकते हैं हाला कि ये नमबर काफी बिजी रहता है क्योंकि काफी call आते रहते हैं लगबग 14,00,000 किसानों को PM किसान सम्मान निधियोज नामे जोड़ने का target रखा गया था और आप तक 9,00,000 से ज़्यादा लोगों ने शोरी दोस्तों 9 करोड से ज़्यादा लोगों ने इसके अंतरकत registration करा लिया है तो दोस्तों इसके तैट जाला ये number विज रहेगा लेकिन आपको बार बार ट्राई करते रहे रहे हैं सबसे ज़्यादा ये number जो है शाम 9 बज़े से 12 बज़े तक आप इसमें call करके एक दो बार ट्राई करेंगे तो आपकी बात हो जाएगी तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आपको PM किसान सम्मान दोलना का help line number आपको बताया है इसके अलावा अगर आप bank वाई help line number की जानकरी चाते हैं तो आपको आई बटन में वीडियो का link प्रोवाइड करा दिया है तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद